व्हाट्सअप गाइस मानव तो आज हम आ गए हैं Raid Shadow Legends के अंदर। तो एक मेरे साथ बहुत बड़ी गलती हो गई है और वो गलती ये है कि मैंने अभी एक रैंडमली शार्ड ओपन करा था और मुझे मिल गया एक लेजेंडरी चैंपियन। तो उसकी बात मैं बाद में करूँगा। एक मुझे बहुत अजीब सी चीज़ लगी है कि ये है हमारा टू डेज़ पॉइंट, हमारा तीन घंटे को ये ओपन हो चुका है ये पोर्टल खुले हुए। और जैसे ही अगर मैंने चेक किया मुझे लगा कि मुझे 500 पॉइंट्स मिल गए होंगे। आ, मेरे को जैसे ही मैंने अपना चैंपियन को करा है, चैंपियन चेस हमारा चल रहा है, तो ये टूर्नामेंट वाला पेज इतना स्लो है, तो ये जस्ट अभी अभी खुला है, तो एटलीस्ट तीन घंटे का गैप क्यों है? अब जो लोग बाय चांस कोई किसी को ध्यान ना हो या वो ना हो, तो वो तो अगर आप कोई भी समन करेंगे तो उसको कोई भी पॉइंट्स नहीं मिलेंगे टूर्नामेंट के अंदर। तो मेरे 500 पॉइंट जो है वेस्ट हो चुके हैं। अब मेरा काफ़ी ज़्यादा नुकसान, क्योंकि 500 पॉइंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे मुझे ये चैम्पियन तो मिल ही जाता, आज ही आज मैं निपटा देता, क्योंकि अब मैं करने वाला हूँ अपना वॉइड का पोर्टल। और वॉइड के पोर्टल के बाद मुझे यहाँ पे मेरे को मेरे पास सात वॉइड्स हैं और एक मुझे लकीली मिल गया था यहाँ पे अपने क्लैन बॉस से। और बाई चांस मैंने आ, मैं सोचा था कि क्यों ना मेरे पास छः एंशिएंट शार्ड्स थे, तो मैं राउंड फिगर टाइप करना चाह रहा था कि चलो मैं एक रैंडमली अपना करता हूँ, और मुझे मिला है ये चैम्पियन जो है हमारा, कुछ खास नहीं है, हमें मिला है वॉर चीफ। तो इसकी रेटिंग कुछ खास नहीं, क्योंकि ये ए ओ ई चैम्पियन नहीं है और कुछ ज़्यादा सपोर्ट नहीं देता। हाँ, ये प्रोवोक करता है, इसके लिए आपको अच्छी खासी एक्यूरेसी और अच्छी खासी स्पीड चाहिए, तो ताकि वो आपको प्रोवोक करेगा। यहाँ पे देखेंगे रिफ्लेक्ट सिक्सटी परसेंट ऑफ टारगेट, तो अगर आपको ये आपको अगर आपको एक दस हज़ार अगर आपको कोई डैमेज करता है तो आपको खाली फोर्टी परसेंट मतलब कि sixty percent forty percent damage ही लगेगा और वापस जो है उसके पीछे जो है रिफ्लेक्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ इसकी हमें पैसिव स्किल हमारी एक और डिफेंस इंक्रीज, तो अगर आपके पाँच प्लेयर हैं और में से खाली अकेला ये बचता है तो I think forty sixty percent इसका डिफेंस जो है बढ़ जाएगा। और यहाँ इसके प्रोवोक है। एक खास चीज़ ये कि इसको बफ के लिए ज़्यादा बुक ज़रूरत नहीं, इसको आपको बुक करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे टेन परसेंट चांस भी थर्टी फाइव परसेंट कोई बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं होती, क्योंकि ये थ्री टाइम्स अटैक करता है तो आ, बहुत ज़्यादा चांस हो जाता है। अगर कोई चैम्पियन एक बार अटैक करता है तो आपको मोस्टली बफ की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, बट थ्री बारी में तो आपका एट्टी परसेंट आपका बफ लैंड होगा ही होगा, बस आपकी एक्यूरेसी सही होनी चाहिए। और यहाँ पे यहाँ पे देखेंगे इसके अंदर प्लेस प्रोवोक, पर इसका आई थिंक ये पूरा आई थिंक हंड्रेड परसेंट है। अगर मैं असेंड करा दूंगा तो इसके लिए भी हमें बुक की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप चाहते हैं तो कूल डाउन ले सकते हैं, पर इतना ज़रूरी नहीं है। आप एक दो तीन चार, तो इस चैम्पियन के लिए आपको बहुत सारी आई थिंक ग्यारह बारह बुक्स चाहिए। तो इसको ये आई थिंक ये एक लौता चैम्पियन कुछ होगा जिसको आपको बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फिर भी मैं इसको मुझे काम तो लाना ही पड़ेगा, मुझे फैक्शन वॉर में ही शायद ये काम आएगा, वैसे तो आएगा नहीं। तो दोस्तों फटाफट शुरू करते हैं अपना जो है वॉइड। ज़्यादा शार्ड्स हैं नहीं क्योंकि हम फ्री टू प्ले प्लेयर हैं। दो तीन मैंने लास्ट अपने इवेंट के अंदर वॉइड शार्ड यूज़ कर लिए थे, मेरे को ध्यान नहीं था कि वॉइड का टू एक्स आने है। तो आशा करते हैं इस बार कोई ढंग का चैंपियन मिल जाए, क्योंकि ना मेरे पास स्कल क्राउन चाहिए मुझे या मुझे कोल्ड हार्ट चाहिए। मुझे भाई इतनी उतना कोई सपना नहीं है बहुत बड़े बड़े चैम्पियंस का। और अगर मिलता हो तो लेट्स सी मुझे कौन सा चैंपियन चाहिए होगा। आई थिंक मेरे पास आर्बिटर है, हाँ अगर इथोस मिल जाए तो काफ़ी बेटर हो जाएगा, क्योंकि डूम टावर में one of the best champion, Septimus के बाद सेकेंडरी बेस्ट चैंपियन यही है। और मुझे सीर चाहिए, तो मेरे पास कोई मतलब डूम टावर के लिए मेरे पास कोई भी चैंपियन नहीं है। तो ये हमारा वॉच चीफ हमें मिला है। तो आइए बैक करते हैं और शुरू करते हैं। मे बी शायद मुझे किसी ना किसी चैंपियन की लक हो जाए, तो बहुत ज़्यादा मेरी उम्मीद नहीं है नहीं कि मुझे आ, कौन सा चैंपियन है हमारा हेजीमॉन, ये सब मुझे नहीं चाहिए, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खाली ये यूजुअली एरिना के अंदर ही काम आते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। वॉइड चार्ट ओपन करना जल्दी से हमारा जो है ख़त्म हो जाएगा। तो पहला खोलते हैं, मुझे लगता है मुझे मिलेगा ही आ, क्या मिला है, तो बेकार सा हमें मिला है इफ्रिट। क्या स्किल्स हैं इसकी, डिक्रीज अटैक, ओके वीकन, ओके ये कुछ खास नहीं है हमारा। नेक्स्ट अपना खोलते हैं और ये भी बेकार मिला यार, इतने सारे पेन स्मिथ पड़े हैं मेरे पास और ये भी कुछ खास चैंपियन नहीं है। I think enemy skill can not be revived, पर स्किल से एनिमी किल करना बहुत मुश्किल होता है। रेयर चैंपियन जो है ए वन खाली होते हैं तो वो इजीली आपको एनिमीज़ को आपको नहीं मार पाते। नेक्स्ट वो खाली पांच शार्ड्स हमारे बचे हैं और आशा करते हैं भाई कुछ मिल जाए। घटिया सा हैरियर मिल गया है, वन ऑफ द घटिया S champion, void champion in the game. तो कोई भी स्किल इसकी खास नहीं है। Will grow fifty percent of inflate critical, okay hospital होनी चाहिए, तो हॉस्पिटल को भी कोई यूज़ नहीं करता। अरे भाई कोई एक एक ही दे दो भाई मुझे, कोल्ड हार्ट ही दे दो, मैं उसी में थोड़ा खुश हो जाऊंगा। तो एक और सड़ा सा चैम्पियन ड्रैकोनस, ये हमारा आई थिंक नया चैम्पियन जो आया था वो last time. Place shield on fifty percent F T, okay he is low S V, नहीं यार कुछ खास नहीं है। रिमूव ऑल बफ फ्रॉम एलाई, ना ये भी कुछ खास नहीं है। पर अब देखें तो भैया आप लोग सोचेंगे कि इसको मिल गया है एक लेजेंडरी चैंपियन, पर वो भी बेकार सा ही लेजेंडरी चैंपियन था, तो इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकता इस बारे में। ओह माय गॉड, एक और भैया एक तो दे दो बस खाली, इसके बाद लास्ट शॉट बता है। फाइनली मुझे बेलोवर मिल गया है, पर मुझे बहुत ज़्यादा टाइम पहले बेलोवर चाहिए था। आई थिंक एटलीस्ट पाँच या छः महीने पहले मुझे बेलोवर चाहिए था। हाँ बहुत बढ़िया चैम्पियन है कई जगह के लिए, आई थिंक फैक्शन के लिए ही मेरा ठीक रहेगा, पर वैसे जो था मुझे ये चैम्पियन बहुत पहले चाहिए था। अब तो थोड़ी इसकी उम्मीद कम ही है मुझे, तो स्किल्स आपको एक बार दिखा लेता हूँ तो attack all enemy seventy five percent chance तो इसको तो मैं फटाक से बुक कर दूँगा क्योंकि मेरा बहुत सारी आ, मेरे पास बुक्स हैं रेयर बुक्स हैं तो और साथ ही साथ रेयर चैम्पियन है तो इतनी बुक्स आपको मुश्किल से मिलेंगी नहीं। तो यहाँ डिक्रीज अटैक हो जाएगा यहाँ पे साथ साथ डिक्रीज डिफेंस भी आपको लगाना पड़ेगा। बड़ा वाला नहीं है ट्वेंटी फाइव परसेंट थर्टी परसेंट है पर आई थिंक काफ़ी ज़्यादा आपको चीज़ और डिक्रीज स्पीड भी आप कर सकते हैं I think seventy five percent chance fifteen percent decrease speed और यहाँ पे एक सबसे मेन स्किल है जो ब्लॉक कूल डाउन स्किल्स आपकी करती है थर्टी परसेंट ज़्यादा। अगर आपको फैक्शन हम यूज़ करेंगे तो आपको I think accuracy सही होगी तो आपको पाँच में से दो चैम्पियंस में तो आपकी ये स्किल लग ही जाएगी। तो लास्ट टाइम अपना लास्ट चार भैया भगवान से दुआ करते हैं कोई ढंग का चैम्पियन मिल जाए। मुझे लगता नहीं मिलेगा मुझे, पर फिर भी उम्मीद करते हैं कि क्या मिलता है। तो ये मिला है फाइनली मुझे मिल गई है गोल्डन रीपर और मुझे ये क्या स्किल थी मैं भूल गया इसके बारे में। तो accuracy plays increase speed all booster meter attack all enemies देखिए ना। तो ये भी मेरे को अब इस टाइम ये शुरू शुरू में अच्छे चैम्पियंस है, आप यूज़ कर सकते हैं इनको, पर अगर आप देखें तो मेरे लिए इस टाइम ये चैम्पियन की कोई ज़रूरत नहीं है। इंक्रीज स्पीड के लिए मेरे पास भैया ऑलरेडी अपोथेकरी लेसेंड्रा आर्बिटर और दो तीन चैम्पियंस और हैं। एक यही स्केल है अटैक फिफ्टीन डिक्रीज अटैक है, पर ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत इसकी है नहीं। पता नहीं लोगों ने इसको क्यों इतना हाइप बना रखा है। तो इतना बढ़िया गोल्डन रीपर मेरे लिए तो ये चैम्पियन नहीं है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। तो यही हमारे थोड़े से चैम्पियन मिलते हैं। आई थिंक खाली एक मुझे बेलोवर ही ढंग का चैम्पियन मिला है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा। Thank you.